हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके सेमेस्टर एग्जाम्स के लिए, बिकॉज आज हम बात करेंगे जो प्रीवियस ईयर का question paper है industrial pharmacy 2 का। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो 2021 से 22 वाला, इसको हम सॉल्व करने वाले हैं हर एक क्वेश्चन, वो भी बहुत ईजी वे में, ताकि आपको एक बार में हर एक क्वेश्चन अच्छे से समझ आ जाए। तो एक बार question paper हम देख लेते हैं सेक्शन ए, जिसमें टोटली 10 क्वेश्चन है और 10 क्वेश्चन आपको करना है, 2 मार्क्स कैरी करता है। सेक्शन बी जिसमें आपको टोटली 3 क्वेश्चन देखने को मिलेगा और ये 10 मार्क्स कैरी करता है और आपको सिर्फ 2 क्वेश्चन करना है यहाँ पे। और सेक्शन सी जो कि 7 मार्क्स कैरी करता है हर एक क्वेश्चन, और इनमें से आपको 5 करना है 7 में से। तो गाइस अब एक एक करके देख लेते हैं हर एक क्वेश्चन को। सेक्शन ए के अंदर जो फर्स्ट क्वेश्चन है, mention two major application of platform technology. तो गाइस दो मेजर एप्लीकेशन बताना है तो आप बता सकते हो, आपने पढ़ा हुआ होगा, नैनो टेक्नोलॉजी और लाइपोसोमल टेक्नोलॉजी और भी होती है, तो सिर्फ दो बताने थे तो आप ये दो बता सकते हो। नाम से समझ आ रहा है नैनो टेक्नोलॉजी के अंदर नैनो साइज पार्टिकल्स का यूज़ किया जाता है ड्रग डिलीवरी के लिए, और ये जो ड्रग डिलीवरी होता है ये टारगेट ड्रग डिलीवरी होता है, जैसे कि एक पर्टिकुलर जो डिजीज़ है उसको ट्रीट करने के लिए, जैसे कि कैंसर। अब जो है सेकंड वो है लाइपोसोमल टेक्नोलॉजी। इसके अंदर जो हमारा ड्रग होता है, इस ड्रग का फार्माकोकाइनेटिक फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट जो है उसको इन्हेंस करने के लिए और बढ़ा देता है, और जो टॉक्सिसिटी होता है ड्रग का उसको कम करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है basic role of S U P S C guideline. तो guys S U P S C guideline आपको पता ही होगा, scale up post approval changes, मतलब आप जो ड्रग का मैन्युफैक्चरिंग करोगे, एम एफ जी यानी मैन्युफैक्चरिंग करोगे, तो गाइस आपको अप्रूवल चाहिए होता है कि हम ये ये स्टेप्स या ये इक्विपमेंट्स को फॉलो करते हुए जो है वो मैन्युफैक्चरिंग करेंगे अपने ड्रग का। बट एक बार अप्रूवल मिल गया है आपको और आप कह रहे हो कि जो मेरे को अप्रूवल मिला है उसके बाद मुझे चेंजेस करना है आफ्टर अप्रूवल, तो वही हमारा S U P S C होता है कि पोस्ट अप्रूवल चेंजेस करते हैं हम लोग इसके अंदर एक बार अप्रूवल मिलने के बाद, जैसे कॉम्पोजिशन, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, इक्विपमेंट्स या फिर साइट जहाँ पे आप कर रहे हो उसको छोड़ के दूसरे स्टेट में करना है। इसके अलावा बहुत सारे चेंजेस होते हैं, जैसे कि आप जो ड्रग का आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, आप सोच रहे हो कि उसका अलग-अलग फ्लेवर्स या अवेलेबल हो, तो उसके लिए आप चेंजेस करोगे, तो वो यही सारे चेंजेस हैं। कोई मशीन में करना है कि वो, अ, ये दूसरी मशीन उससे फास्ट काम करेगी और बेटर काम करेगी एक्सीपिएंट्स में, तो वो आप बता सकते हो 2 मार्क्स के अकॉर्डिंग। अब नेक्स्ट आते हैं, वो है 4 agencies responsible for successful technology transfer in India, यानी 4 टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र बताना है आपको एजेंसीज का। तो एजेंसी आप बता सकते हो कोई भी 4, यहाँ पे टोटली 6 लिखा हुआ है, जिसके अंदर ए पी सी टी टी जो कि Asian Pacific Centre for Transfer of Technology, N R D C हो गया, टी I F S C हो गया, B C I L, T B S C, कोई भी 4 आप बता सकते हो।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि state the role of one major technology transfer agencies of India. किसी एक का जो रोल होता है वो बताना है, तो आप A P C T T का बता दो, Asian Pacific Centre for Technology Transfer. तो ये क्या करवाता है, ये स्ट्रेंथ प्रोवाइड करवाता है जो इंडस्ट्री है उसको फंडिंग। आपको कुछ ना समझ आए तो आप बस कंपनी का नाम तो आपको याद होगा, और सभी का पहला रोल तो यही होता है कि फंडिंग सभी के सभी प्रोवाइड करवाते हैं। उसके अलावा जो प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग जो कम इंडस्ट्री कर रही है उसको हेल्प करवाना, तो आप बता सकते हो प्रमोट, डेवलप, कमर्शियलाइज, ये सब कंपनियों का काम होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा है state two important function of the regulatory affair department. तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर एक इंडस्ट्री के अंदर आर ए डिपार्टमेंट का। आर ए बोल सकते हो आप इसको, आप इसको डी आर ए बोल सकते हो, ड्रग रेगुलेटरी अफेयर। तो गाइस ये काम क्या करवाते हैं, जो हमारा ड्रग है वो ड्रग इंडस्ट्री के अंदर, आई मतलब इंडस्ट्री के अंदर जो है वो प्रॉपर जो गवर्नमेंट है उसने जो नॉर्म्स प्रोवाइड किए हैं, इन नॉर्म्स को फॉलो करते हुए जो है वो ड्रग इंडस्ट्री मैन्युफैक्चर कर रहा है ना, तभी तो उसको अप्रूवल जो मिलेगा वो जल्दी मिलेगा। तो ये आर ए जो है वो कहता है इंडस्ट्री को हर एक चीज़ बताता है कि आप ये जो स्टेप है उसको ऐसे करो, ऐसे करो, जो इनके नॉर्म्स है उसके अकॉर्डिंग काम करो, कोई भी शॉर्टकट तरीका यूज़ ना करो, अदरवाइज बाद में प्रॉब्लम क्रिएट होगा। और उसको फॉलो करते हुए जो ड्रग होता है वो एफिकेसी बहुत अच्छा, उसका एफिकेसी और सेफ्टी रहता है। तो गाइस यहीं पे मैंने ये सभी कुछ लिखा हुआ है, आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, सिर्फ इतना ही आपको बताना था। उसके अलावा अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है non clinical drug development. Non clinical को प्री क्लिनिकल कहते हैं, और प्री क्लिनिकल जो ट्रायल्स होता है आपको भी अच्छे से पता है कि हम इसमें क्या करते हैं। हम इसके अंदर फार्माकोलॉजिकल टॉक्सिकोलॉजिकल स्टडी करते हैं एनिमल्स पे, जो भी एनिमल्स हैं, और उसके बाद ही जो है हम क्लिनिकल यानी ह्यूमन पे ट्रायल करते हैं उसका, अगर उन पे रिजल्ट अच्छा आएगा तो। तो जो हम टेस्ट करते हैं जो फार्माकोलॉजिकल टॉक्सिकोलॉजिकल वो in vitro in vivo, in vitro यानी सेल कट करके एनिमल्स का बाहर लेके आके करना, इन वीवो इंट्रोड्यूस करवाना डिजीज़ को, उसके बाद उस ड्रग का इफेक्ट देखना। तो गाइस ये हो गया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है six sigma concept. What do you mean by six sigma concept? तो गाइस जो ये सिक्स सिग्मा कॉन्सेप्ट है पहले आप बता सकते हो, फाउंडेड बाय मोटोरोला इन 1970s, और इसका यूज़ किया जाता है आइडेंटिफाई करने के लिए जो भी आपका डिफेक्ट्स आ रहा है मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे, और उसको रिमूव करने के लिए, जिससे इम्प्रूव कर सके हम अपनी जो ड्रग है, प्रोडक्ट है, उसकी क्वालिटी को। यानी हम मेनली इसके अंदर ये काम करते हैं, एलिमिनेट करना वेस्ट को, जो रिवर्क मिस्टेक है उनको सॉल्व आउट करना, अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए, इंक्रीज़ करने के लिए, कस्टमर के सेटिस्फैक्शन को इंक्रीज़ करने के लिए, प्रॉफिटेबिलिटी को। तो ये हमारा सिक्स सिग्मा कॉन्सेप्ट।
से हम ये समझते हैं। अब next one is mention the specification of I S O fourteen thousand series. ये आपका, ये दो क्वेश्चन जो है वो पहले भी आए हुए हैं प्रीवियस सेमेस्टर में भी। तो I S O fourteen जो कि मेन काम करता है हमारे एनवायरनमेंट है, जो, जो भी वेस्ट निकलता है हमारे इंडस्ट्री के अंदर से, वो जो वेस्ट निकल रहा है उसको अच्छे से वो कंज्यूम हो जाए ताकि वो एनवायरनमेंट को अफेक्ट ना करे। यही हमारा I S O fourteen thousand का काम है। Create a more efficient effective operation, increase customer satisfaction, decrease audit, increase market, increase profit, decrease waste. तो गाइस ये सब आप बता सकते हो। Next one is C D S C O. तो guys C D S C O का हमें क्या बताना था यहाँ पे, रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी उसके जो फंक्शन है वो क्या काम करते हैं। तो हमारे जो C D S C O है यही तो काम करते हैं न्यू ड्रग को अप्रूवल दिलाने के लिए। जो क्लिनिकल ट्रायल्स करते हैं हम लोग वो अप्रूवल यही प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा कोई भी ड्रग या कॉस्मेटिक जो है वो बैन होगा इंडिया के अंदर, वो यही सी डी एस को ही काम करते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो लाइसेंस इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए सब यही काम करते हैं सी डी एस सी ओ, यही तो फंक्शन है इसका। Next one is mention the significance of C O P P, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है टू मार्क्स के अकॉर्डिंग। तो C O P P is a certification of pharmaceutical product. कोई भी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट है उसका सर्टिफिकेशन के लिए हम ये सी ओ पी पी, और इसको किसने दिया है तो डब्ल्यू एच ओ ने। डब्ल्यू एच ओ सर्टिफाइड होता है ये, जो कि कंपलसरी होता है किसी भी, अ, इंडस्ट्री को, कोई भी इंडस्ट्री को प्रोडक्ट जो है वो उस कंट्री के अंदर, उस कंट्री के अंदर लॉन्च करने के लिए सी ओ पी पी होना ज़रूरी है, तभी वो वहाँ पे, अ, मार्केट अप्रूवल उसको मिलेगा और वो अपना प्रोडक्ट वहाँ पे सेल कर पाएगा। तो यही इसके सिग्निफिकेंस है, आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हो। तो गाइस अब नेक्स्ट पे आते हैं। सो फाइनली हमने टोटली टू मार्क्स वाले सॉल्व कर चुके हैं। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। और गाइस यूनिट वाइज यूनिट वन से लेकर ना यूनिट फाइव तक हमने क्या कर रखा है कि important question के जो सॉल्यूशंस है ना वो भी अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी से जाके उनको भी देख सकते हो। सेक्शन बी पे आते हैं। सेक्शन बी के अंदर टोटली थ्री क्वेश्चन है, तीनों को देखते हैं। पहला क्वेश्चन ये है कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर प्रोटोकॉल्स के बारे में बताना है जो डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन में है। क्या क्या है वो प्रोटोकॉल्स, क्या क्या वो सब देखो। टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की यहाँ पे बात हो रही है, यानी जो हम टेक्नोलॉजी का ट्रांसफ़र कर रहे हैं उसका जो ऑब्जेक्टिव, स्कोप, ये सब क्लियर होना चाहिए। और जो कर, पर्सनल जो कर्मचारी काम करेंगे क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनकी, और कंपैरिजन करना जो मटेरियल्स है और इक्विपमेंट्स है डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में होना चाहिए, ये सब उस गाइडलाइन के अंदर है। तो पहले तो ये टोटली ट्वेल्व पॉइंट्स है, देख लेते हैं वन बाई वन।
और transfer stages with documented evidence, इसके अंदर आपको जो है ना वो क्रिटिकल स्टेजेस को मेंशन करना होगा। मतलब ऐसे प्रॉब्लम्स लाइक जो भी आप स्टेप बाय स्टेप आप कर रहे हो, जो स्टेप फॉलो कर रहे हो मैन्युफैक्चरिंग के लिए, उस टाइम पे जो क्रिटिकल स्टेज आते हैं कि ये संभल के करना है, नहीं तो हमारा क्वालिटी पे इम्पैक्ट पड़ेगा। और आइडेंटिफिकेशन ऑफ क्रिटिकल पॉइंट कैसे ढूंढ ले उसको ईजिली, उसको भी उसके अंदर मेंशन होना चाहिए। एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन, किस तरह के हमें क्या-क्या एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने हैं, एनालिटिकल मेथड एनालिसिस करने के लिए। Information on trial production batches, information भी मेंशन होना चाहिए उस डॉक्यूमेंट के अंदर, जो आपने ट्रायल प्रोडक्शन किया है बैचेस और क्वालिटी क्वालिफिकेशन बैचेस और प्रोसेस वैलिडेशन, इन सब का इंफॉर्मेशन होना चाहिए। और असेसमेंट कर देना एंड प्रोडक्ट का। Next one is arrangement for keeping, यानी कैसे आपको जो सैंपल है एपीआई, इंटरमीडिएट, फिनिश प्रोडक्ट्स, इसको कैसे रखना है। इसके अलावा फाइनली हमारा लास्ट पॉइंट है कंक्लूजन। इसके अंदर प्रोजेक्ट मैनेजर का एक अप्रूवल के लिए साइन चाहिए होगा, तो गाइस वो होना चाहिए। ये सभी के सभी जो 12 पॉइंट्स है ये रूल्स को फॉलो करना पड़ता है टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का, जो डब्ल्यू एच ओ ने प्रोवाइड किया है। अब कैसे ये होता है ट्रांसफ़र, तो उसके लिए इन्वॉल्वमेंट होता है हमारा सेंडिंग और receiving unit. Sending unit send करने का काम करता है रिसीविंग यूनिट को। There is a formal agreement, formal agreement होता है दोनों ही पार्टीज़ का, जो कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के लिए होता है। और सेंडिंग यूनिट क्या क्या सेंड करेगा, तो प्रोवाइड करवाएगा जो भी नेसेसरी वैलिडेशन डॉक्यूमेंट्स है। अब ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र इतना सोच रहे हो कि होता क्या है, इसके अलावा आपको कुछ समझ नहीं आएगा। तो गाइस मान लो कि हमारी ये एक इंडस्ट्री है, इसने क्या किया कि आ, समझ लो कि इसने एक प्रोडक्ट तैयार किया, बट इसने कहा कि जो इसकी क्वालिटी है ना वो और बेटर हो सकती है, तो दूसरी जो है वो इंडस्ट्री को इसने भेज दिया। अब ये दूसरी इंडस्ट्री क्या करेगी, उस पर और वर्क करेगी, या बताएगी कि यार ये जो प्रोडक्ट है उसको और बेटर कर देना, तो इसकी तरफ से कौन बताएगा, वो सेंडिंग यूनिट्स है। और इधर से जो रिसीव करेगा वो कौन है, वो रिसीविंग यूनिट्स है। ये काम चल रहा है यहाँ पे। अब आपको समझ आ रहा होगा अच्छे से कि सेंडिंग यूनिट हर एक नेसेसरी वैलिडेशन डॉक्यूमेंट्स, हर एक प्रोसेस का और सपोर्टिंग फंक्शन, मतलब जो भी उनको हेल्प चाहिए उसके लिए सपोर्ट भी प्रोवाइड करवाती है। Sending unit should assess the suitability और डिग्री ऑफ प्रिपेयर्डनेस, मतलब हर एक चीज़ उसको मालूम होगा। इक्विपमेंट, सपोर्ट सर्विस, प्राइमाइसेस जो कि हमारे रिसीविंग यूनिट को बताएगी। और ये दोनों के दोनों वेरीफाई करते हैं जो भी installation qualification, operation qualification, manufacturing data, analytical equipment, सबको वेरीफाई करते हैं। ये ये सब भी प्रोटोकॉल्स के अंदर में है कि ये दो अच्छे से वेरीफाई कर ले। Sending unit and receiving unit दोनों को एग्जीक्यूट करना है, आपस में एक चेकलिस्ट बनाना है टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का, और कोई भी चेंजेस इनको करना हो या एडेप्टेशन करना हो तो साफ-साफ डॉक्यूमेंट में यानी केयरफुली मेंशन हो।
सेंडिंग यूनिट और रिसीविंग यूनिट को एक फाइनली समरी रिपोर्ट भी बनाना है। तो गाइस फाइनली यहाँ पे ये आंसर कंप्लीट होता है और ये टेन मार्क्स के अकॉर्डिंग था। नेक्स्ट वन इज सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो हर साल ये पूछा जाता है, steps of data presentation of for FDA submission. मतलब किस तरह से आप अपने डाटा को प्रेजेंट करोगे एफडीए को सबमिट के लिए। जो भी आप फॉर्म भर रहे हो, जैसे कि आप न्यू ड्रग का अप्रूवल चाहिए या क्लिनिकल ट्रायल्स या कुछ भी, तो एफडीए को किस तरह से आप सेंड करोगे, तो गाइस वही सब यहाँ पे आप समझोगे अच्छे से। Data presentation for FDA submission, जो आपका स्टडी डाटा है, स्टडी डाटा मतलब जो क्लिनिकल नॉन क्लिनिकल डाटा है उसको आप एक स्टैंडर्ड वे में जो है वो सेंड करोगे, एक्सचेंज उनको प्रोवाइड करवाओगे एफडीए को। अब ये जो स्टैंडर्ड मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ये डाटा प्रेजेंटेशन के अंदर, बिकॉज ये स्टैंडर्ड से ही आपको समझ आएगा कि जो आप सबमिट करोगे वो इसका एक प्रॉपर फ्रेमवर्क होगा। एक तो आप E T E C T D यानी इलेक्ट्रॉनिक द्वारा आप सेंड करोगे उनको, तो उसका जो पीडीएफ फॉर्मेट ये सब है उसका एक प्रॉपर फ्रेमवर्क होगा, प्रॉपर टेम्पलेट होगा, जो वेरिएबल्स होंगे उनके स्टैंडर्ड नेम्स उसके अंदर आप मेंशन करोगे। जो मैं बोल रहा हूँ ना आप उसको लिखिएगा, आप इतना मत सोचिए कि आपको ये पूरा लाइन वाइज लिखना है, नहीं। जो मैं बोल रहा हूँ कि जो फ्रेमवर्क आप रेडी करोगे data presentation for FDA, you need to mention the variables in standard names and data sheet and templates with proper use. So उसके अलावा आप ये देखोगे कि जो एफडीए है वो जो है उसको पसंद है कि भाई जो भी हमारे पास आ रहा है डाटा वो एक मैनर में हो, एक स्टैंडर्ड वे में हो, तभी तो उसको अच्छे से वो जो है वो उसको कैप्चर करेगा, रिसीव करेगा और एनालाइज करेगा डाटा, और जिसकी वजह से वो अप्रूवल देना हो तो देगा, नहीं तो नहीं देगा उसके डाटा के बेस पे। तो गाइस यही सब है यहाँ पे। तो जो एफडीए है वो देखता है कि जो भी डाटा है उसके अकॉर्डिंग जो पब्लिक हेल्थ है, पेशेंट की सेफ्टी है वो इम्प्रूव हो रही है उस डाटा के अकॉर्डिंग, तो ही ठीक है। इसके अलावा एफडीए इम्प्रूव करता रहता है जो भी इनका स्ट्रक्चर साइंटिफिक डाटा है कि और बेटर हो सकता है तो और बेटर करे इंडस्ट्री, और उस टाइप के डाटा को ये चाहिए इनको बेटर। डाटा स्टैंडर्ड दो तरह से हो सकते हैं, एक एक्सचेंज डाटा स्टैंडर्ड और दूसरा है टर्मिनोलॉजी स्टैंडर्ड। अब एक्सचेंज स्टैंडर्ड के अंदर आपको ये लिखना है कि जो भी आपका क्लिनिकल और प्री क्लिनिकल डाटा है उसको एकदम सिंपल भाषा में जितना इजी हो सके उतना इजी आपको मेंशन कर देना है यहाँ पे। बस टर्मिनोलॉजी डाटा के अंदर जैसा कि मैं अगर आपको समझाऊं कि आप प्रिस्क्रिप्शन के अंदर क्या क्या मेंशन करते हो, आर एक्स जैसे कि मेंशन करते हो, तो ये जो टर्मिनोलॉजीज है ये सब आपको जो है वो ऑफिशियली जो मिला है उनको प्रॉपर यूज़ करना है, बस यही आपको यहाँ पे भी मेंशन करना है, बस इसके अलावा कुछ नहीं। अब एफडीए को क्या चाहिए? एफडीए को चाहिए ई सी टी डी चाहिए, तो गाइस ई सी टी डी के लिए ये जो इलेक्ट्रॉनिक सबमिशन है उसके लिए चार स्टेप्स है। एक तो early planning and management of the project, document का प्रिपरेशन, डोजियर पब्लिशिंग और डोजियर सबमिशन। तो डोजियर डोजियर आप सुन रहे हो तो ये है क्या? ये प्री क्लिनिकल क्लिनिकल जो डाटा है उसको हम डोजियर कहते हैं। इसके अंदर हर एक चीज़ आएगा कि कैसे आपने पैक किया है वगैरह, सब कुछ, मास्टर फार्मूला, हर एक चीज़ इस डोजियर के अंदर होता है। सो ई सी टी डी तो मैंने आपको बता ही दिया, इलेक्ट्रॉनिक द्वारा कम्युनिकेशन टेक्निकल डाटा जो वो सबमिट एफ डी ए लेता है। प्लानिंग फॉर सबमिशन, इसके लिए आपको एक चेकलिस्ट बनाना होगा। चेकलिस्ट के अंदर जो name of each document with information such as responsible, जो पर्सन या पार्टी रिस्पॉन्सिबल है उनका सारा detail. Such list will be useful for not only to check, ये सारी इन्फॉर्मेशन सिर्फ इतने के लिए नहीं है कि कोई मिसिंग कंपोनेंट है उसके लिए, but also to merge the whole process of submission preparation efficiently, यानी पूरा अच्छे से जो है वो सबमिशन प्रिपरेशन हो जाए उसके लिए भी। ग्लोसरी, ग्लोसरी के अंदर आपको जो भी टर्मिनोलॉजीज है वो बेटर वे में अच्छे से लिखो, बस वही ग्लोसरी बताता है। टेम्पलेट, टेम्पलेट आप समझती होंगे अगर आपने प्रोजेक्ट अभी आपका चल रहा होगा, अगर आपने प्रोजेक्ट बना रखा होगा, इसके अंदर आप एक प्रॉपर टेम्पलेट का यूज़ करते हो, उसके अंदर जो स्टाइल्स, टेक्स्ट, ग्राफिक ये बेटर होना चाहिए, कितने साइज़ में आपको लिखना है, कैसा लेआउट होगा। Timeline table, timeline table, development and management of timeline table is one of the most important task in submission planning phase. एक पूरे टाइमलाइन के अंदर में सब कुछ आप अच्छे से प्रॉपर सेंड कर दो, specially when the submission is performed by collaboration, यानी आप दो तीन चार पाँच जितने भी कंपनियाँ मिल करके वो एक प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हो तो सभी जो डाटा है वो एक प्रॉपर टाइम के अंदर आ जाए आपके पास और आप एक साथ उन सभी डाटा को सेंड कर पाओ। E S G, electronic submission gateway, E S G एक एजेंसी है एफ डी ए का। अब ये जो है ये वाइड सॉल्यूशन फॉर एक्सेप्टिंग, यही जो है एक्सेप्ट करते हैं इलेक्ट्रॉनिक रेगुलेशन सबमिशन का एफ डी ए के अंदर। ई एस जी का काम है कि ये सबमिट ले सब कुछ, और ये बहुत ही ईजी अवेलेबल है, हाईली स्केलेबल है, हाई परफॉर्मेबल है और बहुत सिक्योर है। एफ डी ए के अंदर जो ई एस जी है ये प्रोवाइड करवाता है दो method for marketing submission to F D A. अब ये किस तरह से करेगा, तो वेब ट्रेडर और सिस्टम टू सिस्टम। तो गाइस फाइनली यहाँ पे हमारा एक और आंसर यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब आता है next question, give a brief idea on regulatory requirements and approval procedure for new drug. यहाँ पे हम न्यू ड्रग की बात कर रहे हैं। न्यू ड्रग के लिए जो भी प्रोसीजर, अप्रूवल प्रोसीजर चाहिए होता है आर ए की तरफ से, वो सब के सब के बारे में बात करने वाले हैं हम लोग विथ पॉइंट टू पॉइंट।
तो गाइस न्यू ड्रग अप्रूवल के लिए सबसे पहले अगर आपको लॉन्च करना है ड्रग कोई भी अब लॉन्च करोगे यानी न्यू ड्रग होगा वो, तो इंडिया मार्केट के अंदर जो भी कंपनी लॉन्च करना चाह रही है, जो भी पर्सन या कोई भी स्पॉन्सर या ऑर्गेनाइजेशन या इंडस्ट्री, तो उसको नीड होती है ऑथराइजेशन। किसका ऑथराइजेशन? तो रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ इंडिया की। अब ये जो है वो हमारा सीडेस्को है। थोड़ी देर पहले भी आपको मैंने टू मार्क्स वाला बताया, उससे आपको तो आइडिया लग ही गया होगा सीडेस्को क्या करेगा, सारा डाटा आएगा वही अप्रूवल देगा, हमने पढ़ा भी था टू मार्क्स के अकॉर्डिंग अभी। और सीडेस्को के साथ ऑथराइजेशन तो चाहिए, बट उसको परमिशन भी चाहिए होता है डीसीजीआई से, drug controller general of India. This is known as the process for new drug approval. The new drug approval is of two phase process. अब भाई न्यू ड्रग है आपका, एकदम न्यूली जो ड्रग है आपका, तो डायरेक्ट उसको मार्केट में थोड़ी लॉन्च करोगे। पहले तो आपने जो प्री क्लिनिकल किया है उसके बाद ही तो आपने सोचा है कि हमें अप्रूवल चाहिए। तो अप्रूवल के लिए आपको क्लिनिकल ट्रायल्स भी परफॉर्म करना होगा, उसके बाद मार्केट में ऑथराइजेशन भी चाहिए। वो कैसे मिलेगा? तो वो क्लिनिकल और नॉन क्लिनिकल डाटा से मिलेगा। तो पहले आपको क्लिनिकल ट्रायल करना होगा, तो उसके लिए फर्स्टली नॉन क्लिनिकल स्टडी जो आपने कंप्लीट किया है उसका आप रिजल्ट देखोगे। आपने देखा कि उसका जो एफिकेसी सेफ्टी है वो जिस भी डिजीज़ के लिए वो एकदम बेटर है, एकदम अच्छा है। अगर अच्छा है तो वो जितना भी आपका रिपोर्ट था वो सब कुछ एक I N D A form होता है, इसके अंदर फिल करके भर दोगे। उसके बाद फाइनली आपको वहाँ से मिलेगा आपको क्या आपको आगे करना है डी सी जी आई के डी सी जी आई से कि आपको क्लिनिकल ट्रायल्स करने चाहिए। अगर आपका रिजल्ट अच्छा हुआ तो अप्रूवल मिल जाने के बाद। तो आपने क्लिनिकल ट्रायल्स किया, क्लिनिकल ट्रायल के अंदर आपने देखा phase one, phase two, phase three जो है ये एकदम अच्छे रिजल्ट आए हैं, मतलब phase one, phase two, phase three. Phase four तो वो पोस्ट मार्केटिंग के लिए होता है जो आप अप्रूवल मिल गया है ड्रग का उसके बाद। तो गाइस उसके लिए क्लिनिकल ड्रग डेवलपमेंट के लिए एनडीए जो है वो फॉर्म भरना पड़ता है। और एनडीए जो एप्लीकेशन होगा सबमिट होगा इन विच जो भी आपका प्री क्लिनिकल और क्लिनिकल टेस्ट डाटा, अरे प्री क्लिनिकल क्लिनिकल डाटा जो है वो आप एनडीए फॉर्म में भरोगे। ये एनडीए फॉर्म होता है, ये मैंने आपसे बताया अभी थोड़ी देर पहले। एनडीए फॉर्म किस लिए होता है? ये न्यू ड्रग के अप्रूवल के लिए होता है। जो आईएनडीए था ये क्लिनिकल ड्रग डेवलपमेंट के लिए था, और क्लिनिकल ड्रग डेवलपमेंट के बाद जो दोनों का रिजल्ट आया है उसको एनडीए फॉर्म से आप भरोगे। अब एनडीए फॉर्म भर दिया तो उधर देखेंगे, एनालाइज करेंगे, अच्छा इनका जो रिजल्ट है वो बेटर है, और सब कुछ वहाँ पे मेंशन करना होगा फॉर्म के अंदर, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसीजर हर एक चीज़, और बहुत पेजेस का होता है ना, तो तीन चार पेजेस का, तो उस सबको आपको भरना होगा। उसके बाद एजेंसी के बाद जब इनके पास आता है तो ये देखते हैं कि क्या हम, हम इसको अप्रूवल दे दें, तो आपके पास अप्रूवल आ जाएगा। अप्रूवेबल यानी कुछ वहाँ पे कमी दिखती है उनको तो उसको फुलफिल करो, और नॉट अप्रूवेबल नहीं, आपका जो डाटा है वो उतना बेटर नहीं आया है, इस वजह से हम नहीं दे सकते अप्रूवल।
फाइनली ये पूरा आपका टेन मार्क्स वाला भी कंप्लीट होता है। अब आते हैं यहाँ पे हम लोग सेक्शन सी जो कि थर्ड का ए पे आते हैं। इसमें पूछा है significance of personnel requirements in pilot plant scale up. तो गाइस पहले तो आप नॉर्मली पायलट प्लांट से स्टार्ट करना, क्योंकि क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ उसने मेंशन ही कर दिया है वहाँ पे जनरल कंसिडरेशन के अंदर सिर्फ पर्सनल का ही बताओ, तो आप कर्मचारी के ऊपर कितना बताओगे। तो पहले आप स्टार्ट करना पायलट प्लांट से। पायलट प्लांट होता क्या है आपको समझा देता हूँ। आपने लैब के अंदर, आपने लैब के अंदर एक फार्मूला से आ, आपने फार्मूला बनाया, इस फार्मूला को देखा कि ये जो है वो मैंने स्टमक पेन के लिए एक टैबलेट बना दिया, ये आपने लैब में काम किया है। तो आप क्या करोगे, अब ये आपने स्टमक पेन के लिए जो टैबलेट है इसको डायरेक्ट लार्ज स्केल पे थोड़ी मैन्युफैक्चरिंग करना स्टार्ट कर दोगे। पहले इसको आप स्मॉल स्केल पे करोगे, छोटा स्केल पे, वही होता है हमारा पायलट प्लांट। यानी छोटे छोटे मशीनें, छोटे छोटे इक्विपमेंट्स, कम कम एपीआई, कम एक्सीपिएंट, सब कुछ कम कम लेकर के एक पायलट प्लांट आप रेडी कर दोगे। यही होता है हमारा पायलट प्लांट। लेस क्वांटिटी में हम प्रोडक्ट को फॉर्म करते हैं, वही यहाँ पे लिखा हुआ है। और देखेंगे अगर रिजल्ट अच्छा आएगा, अगर सक्सेसफुली हमारा वो टैबलेट बन जाता है उस स्मॉल स्केल पे, तो हम उसको लार्ज स्केल पे करेंगे। तो ये आपका क्लियर हो गया पायलट प्लांट। अब जनरल कंसिडरेशन जो क्वेश्चन के अंदर मेंशन था उसके अंदर आप और भी बता सकते हो, जैसे रिपोर्टिंग रेस्पॉन्सिबिलिटी, उसके बाद पर्सनल रिक्वायरमेंट्स जो पूछा था वो भी बता सकते हो। तो रिपोर्टिंग रेस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर आर एन डी ग्रुप और स्टाफ आते हैं और यहाँ पे फॉर्मुलेटर्स भी आते हैं। आर एन डी आपको पता ही है जो प्रोसीजर जिन्होंने प्रोवाइड करवाया है, और फॉर्मुलेटर जो डेवलप करेंगे प्रोडक्ट को, काम को डिवाइड करके। पर्सनल जो साइंटिस्ट होंगे ना, जो एक्सपीरियंस वाले पायलट प्लांट ऑपरेशन में, वो एक्चुअल प्रोडक्शन एरिया में पहुँचे होने चाहिए। जो पर्सनल है, कर्मचारी है, ये इरादा समझ सके जो फॉर्मुलेटर है, जो प्रोडक्ट का डेवलप करवा रहा है, बनवा रहा है, तो वो इस तरीके से काम कर रहा है। मतलब कि आप बना रहे हो, इसको इतना तो पता होगा ही पर्सनल को कि ये जो बन रहा है वो सॉलिड डोजेस फॉर्म या liquid semi solid dosage form जो बन रहा है उसके अकॉर्डिंग वो समझे कि अच्छा ये काम चल रहा है तो इस तरीके से ये काम होता है। And also understand the perspective of the production, वही समझे, काम को समझे। और the group should have some personnel with engineer, मतलब जो पर्सनल कर्मचारी है उसके उनके पास थोड़ा इंजीनियरिंग नॉलेज भी होना चाहिए कुछ के पास। जैसे कोई मशीन अगर ख़राब हो जाती है तो क्या पूरा काम स्टॉप कर देंगे? नहीं ना। तो ये नॉलेज होगा तो उसको ठीक ठाक कर देंगे और उसके बाद स्टार्ट हो जाएगा काम अपना। स्पेस रिक्वायरमेंट्स भी आप बता सकते हो इसके अंदर, यहाँ पे सब कुछ दिया हुआ है कि एडमिनिस्ट्रेशन इंफॉर्मेशन इसके अंदर एडिक्वेट ऑफिस, ठीक ठाक ऑफिस होना चाहिए और डेस्क के बीच में स्पेस होना चाहिए। साइंटिस्ट टेक्नीशियन के लिए अलग अलग, फिजिकल टेस्टिंग एरिया सबसे ऊपर साइड में होगा, जो भी बिल्डिंग होगी उसके टॉप एरिया में, standard equipment, floor, storage area, सब कुछ आप यहाँ पे बता सकते हो कि एक्सिपिएंट्स के लिए जो अप्रूवल वो इधर वो उधर जाएंगे। उसके अलावा आप यहाँ पे थोड़ा सा पायलट प्लांट का ऑब्जेक्टिव बता के ख़त्म कर सकते हो।
बिकॉज क्वेश्चन ही इतना कम छोटा सा पूछ लिया था उसने कि पर्सनल रिक्वायरमेंट्स के बारे में सिर्फ और सिर्फ बताने थे, तो आप कितना बता पाते, इस वजह से थोड़ा उसको एलेबोरेट करने के लिए आप और भी उसके अंदर ऐड कर सकते हो। अब नेक्स्ट वन है describe the step for technology transfer from R and D to production. जो आर एन डी अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, यहाँ पे क्या होता है, हमारे पास कोई भी इन्होंने तैयार कर लिया कि एक लैब स्केल फार्मूला को जो कि उसका प्रोडक्शन करवाना है, और उसके बाद प्रोडक्शन साइट पर ये जाएगा। अब ये प्रोडक्शन साइट पर जा रहा है ना, तो यही जो जा रहा है यहाँ से वहाँ तक वो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र हुआ टी टी। वो कैसे होता है वो स्टेप्स आपको समझना है। तो मैंने अभी आपसे बताया कि प्रोसेस ऑफ टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र क्या होता है। आर एन डी ने पहले डेवलप किया, उसके बाद कुछ भी डेवलप कर सकता है, फार्मूला कुछ भी, तो उस फार्मूला को जो है वो प्रोडक्शन तक जाएगा आर एन डी से, उसके बाद उसका प्रोडक्शन हो जाएगा, ऑप्टिमाइजेशन एंड प्रोडक्शन। तो जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र डोजियर है, ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र डोजियर जो आर एन डी ने रेडी किया है ये डोजियर को, इसके अंदर क्या होगा, अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने आपको टू मार्क्स में बता दिया था कि मास्टर फार्मूला कार्ड होगा, इसके अंदर मेंशन होगा जो प्रोडक्ट के name, generic name, strength, manufacturing, shelf life, सब, मास्टर पैकेजिंग कार्ड, किस मटेरियल से आपने पैक किया, उसकी स्टेबिलिटी क्या है, उसकी जो सेल्फ लाइफ है वो क्या है, मास्टर फार्मूला की ये इसी फार्मूला के बेस पे पूरा काम चलेगा, पूरा हर एक स्टेप फॉलो होगा, standard test procedure, API excipient के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन होगा। अब स्टार्ट करते हैं जो मैं आपसे स्टेप बाय स्टेप बोल रहा था कि वो क्या स्टेप्स होते हैं। तो sending unit should give information, sending unit जो कि आर एन डी की तरफ से होगी और जो प्रोडक्शन की तरफ से होगा वो रिसीविंग यूनिट है। तो सेंड करेगी रिसीविंग यूनिट को, सेंड करेगी जो भी प्रोसेसिंग एंड टेस्टिंग इंक्लूड, जैसे कि explanation of facility required and equipments, जो इक्विपमेंट्स या फैसिलिटी रिक्वायर्ड होगी वो सब कुछ अच्छे से समझाएगी, डाटा देगी, जो स्टोरेज हमें नीड है रॉ मटेरियल्स के लिए, जो भी प्रोडक्शन आप करोगे तो जो भी रॉ मटेरियल्स है उसको इस तरह का स्टोरेज होना चाहिए और फिनिश प्रोडक्ट का। और एक्सप्लेनेशन ऑफ एनालिटिकल मेथड की इस एनालिटिकल मेथड को फॉलो करके एनालिसिस करना है। तो गाइस यहाँ पे थोड़ा सा आप कंफ्यूज मत होइएगा, मैं यही बताना चाह रहा हूँ कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट ने एक प्रोडक्ट को रेडी किया बट उसका प्रोडक्शन उसको करना है तो प्रोडक्शन रीजन में होगा। तो ये आर एन डी इन्होंने इसको क्यों भेजा प्रोडक्शन को कि भाई ये जो प्रोडक्ट है क्या इसकी और क्वालिटी अच्छी हो सकती है, तो वो सारा डाटा लेंगे ना कि जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट वालों से। तो वही यहाँ पे बात हो रहा है कि उन्होंने बोला है क्वालिटी बढ़ाओ, तो क्वालिटी बढ़ाने के लिए सारा डाटा को यहाँ पे वो देख रहे हैं कि जो उन्होंने फॉलो किया है रिसर्च एंड डेवलपमेंट वालों ने, तभी तो डेवलप किया उन्होंने, तो वही और बेटर कैसे करें। तो वैलिडेशन डाटा, स्टेबिलिटी इंफॉर्मेशन, कोई भी ऐसा इन्वायरमेंट तो नहीं चाहिए जो हमारे प्रोडक्ट के लिए ठीक हो, नहीं तो वो दिक्कत दे हमारे प्रोडक्ट को वो एनवायरनमेंट, तो उसके लिए भी सब कुछ मेंशन करना है। उसके बाद फाइनली जो भी यहाँ पे सबमिट किया है process development at R U should address, तो सब कुछ जो मिला है। उसके बाद आर यू क्या करेगा, आर यू जो है वो एक प्लांट स्टार्ट करेगा और उसके अंदर सब कुछ बताएगा, जैसे कि to compare and evaluate the stability, जो अ, उन्होंने डाटा दिया है उसको कंपेयर करना, इवेल्युएट करना कि वो ठीक है, पहले तो ये सब हो गया। उसके अलावा एक्सप्लेन ऑफ मैन्युफैक्चरिंग प्रोसीजर, किसको, कर्मचारियों को बताएगा रिसीविंग यूनिट की, इस तरह से ये प्रोसेस को फॉलो होगा। Determine important phase in manufacturing, manufacturing के अंदर ये वाला जो टाइम है बहुत इंपॉर्टेंट फेज है, जैसे hold time, end point, sampling technique, ये सब अच्छे से समझाएगा। उसके अलावा एस्टिमेट स्टेबिलिटी इंफॉर्मेशन एस्टिमेट करना। उसके बाद फाइनली एक चेकलिस्ट बन जाएगा जिसके अंदर मेंशन होगा फाइनली जो प्रोडक्शन वाले हैं वो स्टार्ट करेंगे अपना तरीके से कि प्रोडक्शन मास्टर फार्मूला उनके पास है, मैन्युफैक्चरिंग एंड डिस्पेंसिंग इंस्ट्रक्शन मिल चुका है, analytical method, cleaning instruction, packaging instruction, processing deviation file, analytical deviation file, सब कुछ। तो गाइस ये जो है वहाँ से प्रोडक्शन तक आ गया। ये स्टेप्स बताने थे आने का, ना कि अब प्रोडक्शन के बारे में भी स्टार्ट हो जाओ बताना, वो नहीं बताना, बस इतना ही बताना था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है state and explain the legal issues during technology transfer, development and transfer. तो गाइस इसका मैं आपसे बोलूँगा कि आप एक बार कमेंट में ज़रूर इसका आंसर बताएँ हमें, जो सी वाला है, थर्ड का सी। अब आते हैं डी वाले पे। डी वाले में है रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ डीआरए, यानी हम रेगुलेटरी अफेयर बोल दो या ड्रग रेगुलेटरी अफेयर अथॉरिटीज़, कुछ भी बोल लो। तो रेगुलेटरी अफेयर थोड़ी देर पहले मैंने आपसे बताया कि एक डायनेमिक चैलेंजिंग प्रोफेशन है, जो गवर्नमेंट की डिज़ायर है, जो नॉर्म्स प्रोवाइड किया है इन्होंने, वो फॉलो हो इंडस्ट्री के अंदर। इसलिए ये इंटरफेस है जो हमारे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री कंपनी है उसका, और जो गवर्नमेंट की रेगुलेटरी एजेंसीज है जिन्होंने नॉर्म्स प्रोवाइड किया, उनको ये फॉलो करवाते हुए काम करवाए। वो नॉर्म्स इस तरह से काम करते हैं कि जो पब्लिक का हेल्थ है वो अच्छे से इंश्योर हो पाए और जो ड्रग बन रहा है वो सेफ्टी और एफिकेसी भरा हो, तभी जो है वो गवर्नमेंट जो है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ वो अप्रूवल दे पाएगा इंडस्ट्री को कि तुम अपना जो प्रोडक्ट है वो लॉन्च कर दो अब मार्केट में। तो guys roles of regulatory affair department, तो गाइस रिस्पॉन्सिबिलिटी पूछा था, बट आप रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी दोनों बता दो, दोनों सब कुछ हम देखेंगे। तो गाइस रेगुलेटरी अफेयर डिपार्टमेंट अभी मैंने आपसे बताया कि कंटेक्ट कर सकता है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और जो इंडस्ट्री है इन दोनों के बीच में। तो जो हमारा डीआरए है ये क्या करता है, इन्होंने जो है वो अप्रोप्रिएट लॉ या रूल्स बना रखे हैं कंपनियों के लिए कि ये डीआरए जो है वो चेक करता रहेगा कि भाई हमने जो बता रखा है, जो गवर्नमेंट के नॉर्म्स है उसके अकॉर्डिंग काम करने के लिए आपसे बोला है, तो आप वो काम करो, उसको एनफोर्स करेंगे कि उस तरीके से काम करो जिसकी वजह से जो आपका प्रोडक्ट का क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छा होगा ग्लोबल ट्रेड के लिए।
It help in to bring a new drug. जो न्यू ड्रग इंडस्ट्री बना रही है वो जल्दी से जल्दी डीआरए हेल्प ही करवाएगा इंडस्ट्री को कि वो न्यू ड्रग है उसका सही से डिसइंटीग्रेशन टाइम, डिसोल्यूशन टाइम, हर एक चीज़ जो है वो सही तरीके से हो और उसका रिजल्ट अच्छा हो, तभी तो जो हमारा जो ड्रग बन रहा है वो उसकी क्वालिटी, एफिकेसी, सेफ्टी जो है वो मिलेगी, जो एक स्टैंडर्ड जो नॉर्म्स प्रोवाइड करवा रखा है गवर्नमेंट से, उससे जिसकी वजह से इनको जल्दी अप्रूवल मिलेगा। तो ये डीआरए ही बहुत काम करते हैं। ये जो हमारी इंडस्ट्री आप देख रहे हो ना, इसके एक तरफ जो होता है वो हमारा ये रेगुलेटरी अफेयर वाले होते हैं, यही जो है वो गवर्नमेंट जो है एजेंसीज है उनको ये सेंड करेंगे जो भी फाइनली हमारा ड्रग बन जाएगा, तो वो उसके साथ जो भी उनको चाहिए उसके अकॉर्डिंग, रिजल्ट के अकॉर्डिंग तब अप्रूवल मिलेगा। तो फार्मास्यूटिकल कंपनी जो डीआरए है वो कलेक्ट करता है सभी डाटा, ड्रग डिस्कवरी से लेकर ड्रग स्टेजेस डेवलपमेंट के सभी काम आते हैं वो सब रजिस्ट्रेशन और मार्केटिंग में जो हमारा आरए हेल्प करता है। तो आरए जो है वो मार्केटिंग, ड्रग डेवलपमेंट हर जगह काम करता है। अगर आपको यहाँ पे दिक्कत हो रहा हो कि इतना बड़ा बड़ा लिखा है तो आप इतना मत लिखो, जो मैं बोल रहा हूँ बस वो लिखते चले जाओ। Regulatory affair department help in drug development and market concept and advertisement of drug, ऐसे करके आप लिखते चले जाओ। रेगुले रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है? रिस्पॉन्सिबिलिटी इनकी क्या होती है कि जो लॉ बनाए गए हैं उसको फॉलो करते हुए काम हो। पहला तो ये उसको कॉम्प्लाई करे हमारे जो कंपनी इंडस्ट्री है। वर्किंग विद स्टेट या लोकल रेगुलेटरी एजेंसी के साथ अगर आप काम कर रहे हो, जो इंडस्ट्री है वो अगर स्टेट या रेगुलेटरी एजेंसी के साथ दूसरी एजेंसी के साथ काम कर रही है, तो क्या ये जो गवर्नमेंट का नॉर्म्स बनाया गया उसके साथ क्या ये फॉलो हो रहे हैं कि नहीं, जो हमारी इंडस्ट्री काम कर रही है, तो उसको भी ये चेक करेंगे और बताएंगे कि ये चीज़ फॉलो हो रहा है ये नहीं हो रहा है, तो उसको भी फॉलो करो। हमारा ये आर ए ही काम करेंगे। आर ए एडवाइस करता है कंपनियों को वेरियस एस्पेक्ट, जैसे कि क्लाइमेट, ऐसा कोई क्लाइमेट जो अफेक्ट करता हो हमारे प्रोडक्ट जो मैन्युफैक्चरिंग हो रही है वहाँ पे, तो वो सब बताएगा हर एक चीज़। The regulatory affair professional job जो होती है इनके आई पे होती है, मतलब कि जो भी कंट्री के अंदर चेंजेस हो रहा है, जो भी उनके नॉर्म्स हैं, उन्होंने बोला कि हमें आ, सिर्फ डिसइंटीग्रेशन टाइम की जगह डिसइंटीग्रेशन सब कुछ, मतलब डिजोल्यूशन टाइम, इसके अलावा हर एक चीज़ चाहिए हमें, तो वो सब इनके वो होना चाहिए कि जो आप ड्रग हमारी जो है ये पैरासीटामोल ये दूसरी कंट्री में भी जाएगी, जैसे कि यूएसए में भी जाएगी, तो यूएसए में ने बोल रखा है कि इसका एक और इवेल्युएशन टेस्ट करना है, तो वो भी उनको करना पड़ेगा, तभी वहाँ पे भी लॉन्च होगा उनका। D R A professional advice legally technically हर एक स्टेजेस पे कंपनी के बोलेगा, जिसकी वजह से उनका पैसा बचेगा, रिसोर्स बचेगा, ड्रग डेवलपमेंट और मार्केटिंग सब हेल्प होगा।
तो गाइस यही सारे यहाँ पे लिखे हुए हैं, बहुत सारे पॉइंट्स हैं यहाँ पर। जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है आर ए का, प्रिपेयर करे प्रेजेंटेशंस, प्रिपरेशन अच्छे से करे, प्रेजेंटेशन बना के रखे, कभी भी ज़रूरत पड़ जाती है। जैसे कि मार्केटिंग ऑथराइजेशन के टाइम पे वहाँ पे ये सब कुछ अच्छे से बता पाए कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो एकदम सेफ है, इफेक्टिव है, जो कि लॉन्च होने के लिए एकदम ठीक है, हर एक चीज़ बताएगा। तो ये कंप्लीट होता है। Next one is define clinical research and state the clinical research protocols. Clinical research protocol, अगर आपने प्री क्लिनिकल कर चुके हो उसका रिजल्ट अच्छा है तभी आप क्लिनिकल ट्रायल कर सकते हो। और ये करवाता है जी सी पी और यहाँ पे एक आई सी एच, ये दोनों मिल करके ये होता है। और यहाँ पे आप देखोगे तो जो क्लिनिकल ट्रायल्स किस तरीके से होता है इसके प्रोटोकॉल्स में मेंशन है कि डिज़ाइन, मेथोडोलॉजी, स्टैटिस्टिक कंसिडरेशन सबको फॉलो करते हुए काम हो। और इसके अंदर स्टेप बाय स्टेप जो प्रोटोकॉल्स के अंदर है वो फर्स्ट है यहाँ पे जनरल इंफॉर्मेशन। जनरल इंफॉर्मेशन के अंदर आपका सब कुछ मेंशन होना चाहिए, जो भी नेम, एड्रेस है, स्पॉन्सर जो करवा रहा है उसका, उसके अलावा जो ऑथराइज पर्सन है उसका भी सब कुछ यहाँ पे मेंशन होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हो guys, name, title, address and telephone number of sponsor, medical expert for the trial और name of the title of the investigator जो इन्वेस्ट कर रहा है, who is responsible for conducting this trial, उसका भी सब कुछ नाम ये सब और एड्रेस, टेलीफोन नंबर सब कुछ होना चाहिए एक फाइल के अंदर पूरा प्रॉपर। उसके अलावा भी यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स हैं, यहाँ पे आप हर एक को पढ़ सकते हो और कुछ कुछ यहाँ से लिख सकते हो, ये नहीं कि आप सारे ही लिखने लग जाओ। बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन, बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन के अंदर नेम और description of the investigational product, जिस प्रोडक्ट के ऊपर आप इन्वेस्ट किए हुए हो वो प्रोडक्ट के ऊपर जो क्लिनिकल ट्रायल करोगे तो उसके सब कुछ उसका नाम क्या है उसके बारे में ये सब आप मेंशन रखोगे उसके अंदर। उसके अलावा यहाँ पे summary of finding from non clinical studies, जो समरी आई है नॉन क्लिनिकल स्टडी यानी प्री क्लिनिकल आपने किया है वो सब रिजल्ट्स वहाँ पे समरी फॉर्म में हो। Summary of the known and potential risk and benefits, जो रिस्क है वो उसके बारे में मेंशन होना चाहिए, बेनिफिट्स के बारे में भी। तो गाइस इसके अलावा यहाँ पे जो एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके से करना है, डोजेस, डोज रेजिमेंट और ट्रीटमेंट पीरियड, ये सब कुछ जो है वो डिस्क्रिप्शन यानी मेंशन करना है फाइल के अंदर जस्टिफिकेशन के साथ। इसके अलावा यहाँ पे आप देखोगे तो बहुत सारे पॉइंट्स हैं, तो कुछ कुछ पॉइंट्स यहाँ पे आप लिख सकते हो। Trial objective and purpose, a detail description आता है, ऑब्जेक्टिव किस पर्पस से आप ये ट्रायल कंडक्ट करना चाहते हो उसमें ये हो गया। ट्रायल डिज़ाइन यानी जो आप ट्रायल कर रहे हो वो आपने क्या डिज़ाइन किस तरीके से बनाया है तो उसके बारे में यहाँ पे आ चुका है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो हर एक पॉइंट और specific statement of primary end point and secondary end point if any measure during the trial. Primary end क्या है और सेकेंडरी एंड क्या है। उसके अलावा और डिस्क्रिप्शन ऑफ टाइप या डिज़ाइन ऑफ ट्रायल, जो भी टाइप या डिज़ाइन है जो कंडक्ट कर रहे हो उसका।
और यहाँ पे आप पढ़ ही सकते हो double blind, placebo control, parallel design and systematic diagram of trial design का और प्रोसेस स्टैंडर्ड का, इन सबको आपको डिस्क्राइब करना है एक प्रॉपर फाइल के अंदर। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो, इसके अलावा भी यहाँ पे और description of measure taken to minimise avoid bias including randomization, blind blindness. इसके अलावा भी यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट है, तो थोड़ा थोड़ा आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। Selection and withdrawal of subject, selection इसके अंदर क्या होगा कि जो लोग होंगे इन किस लोगों का आपको सिलेक्ट करना है, ये जो है वो हेल्दी होने चाहिए या फिर डिजीज़ को इंट्रोड्यूस पहले से मतलब बीमारी है उनको आप ट्रीट करो। जैसे कोविड के टाइम पे क्या हुआ, क्या कोविड पेशेंट पे डायरेक्ट वो कर रहे थे, और कुछ जो वाइटामिन्स हो गया या फिर न्यूट्रिएंट्स वाले हो गए, ये हेल्दी लोगों पे करते हैं हम लोग। तो गाइस वही यहाँ पे दिखाया गया और क्या-क्या उन पे सिम्टम्स ये सब होंगे तो उसको आप ट्रीट करोगे। ट्रीटमेंट ऑफ सब्जेक्ट्स के अंदर आप ये आते हैं हम लोग जो ट्रीटमेंट कर रहे हैं। The treatment to be administered including the name of all the product, the dose, the dosing schedule, route, administration और ट्रीटमेंट पीरियड, सब कुछ मेंशन होना चाहिए। Procedure for monitoring subject compliances. अब यहाँ पे आते हैं असेसमेंट एफिकेसी, जो स्पेसिफिकेशन ऑफ एफिकेसी पैरामीटर्स क्या है और method of timing for assessment, recording, analysing of efficacy parameters, जो भी आपका ड्रग का एफिकेसी है उसके लिए और असेसमेंट के सेफ्टी के लिए, जो हमारा ड्रग कितना सेफ है उसके लिए भी सब कुछ वहाँ पे मेंशन हो, वहाँ पे वो सब कुछ नोट डाउन करते हैं। तो ये जो आप देख रहे हो ना, ये सभी के सभी जो क्लिनिकल ट्रायल का प्रोटोकॉल्स है, मतलब किस तरीके से आप कंडक्ट करोगे तो आपको क्या-क्या वहाँ पे मेंशन करना है हर एक चीज़, और आपको बता रहे हैं एक तरह से नॉलेज दे रहे हैं कि ये ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है जो आप क्लिनिकल ट्रायल कर रहे हो। तो अब नेक्स्ट आते हैं जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो क्यूबीडी के ऊपर। सो गाइस अब हम नेक्स्ट जो है वो है हमारा क्यूबीडी का, तो देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे क्यूबीडी देख सकते हो, जिसका हम कहते हैं क्वालिटी बाय डिज़ाइन। अब जो हम जो मैन्युफैक्चरिंग करेंगे जो प्रोडक्ट का, तो वो प्रोडक्ट का क्या ऑब्जेक्टिव है, यानी क्या उद्देश्य है जो हम प्रोडक्ट बना रहे हैं उसका, और emphasize product and process understanding, जो प्रोडक्ट बना रहे हैं उसके बारे में हर एक इंफॉर्मेशन मतलब हमें पता होगा, और जो प्रोसेस है, जो प्रोसेस को हम फॉलो करेंगे वो सब कुछ अच्छे से पूरा पता होना चाहिए। अब ऑब्जेक्टिव पे आते हैं, तो ये इंश्योर करवाता है क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट का, तो हम नाम से ही पता चला क्वालिटी बाय डिज़ाइन, यानी जो हमारा प्रोडक्ट है उसका क्वालिटी अच्छा हो, इंश्योर करे। Combination of product and process knowledge given during development, advantage क्या है इसके, तो आप बता सकते हो better understanding of the process, less batch failure, increase manufacturing efficiency, more effective and efficient control, cost saving, risk based approaches. Steps आप बता सकते हो यहाँ पे, target product profile, critical क्वालिटी एट्रीब्यूट और link M A S and P Ps to C Q A S, design space, establish control strategy और रिस्क असेसमेंट। एलिमेंट्स पे आते हैं। एलिमेंट्स में जो फर्स्ट है वो है Q T P P, quality target product profile. इसके अंदर जो आपका ड्रग या प्रोडक्ट है उसके बारे में हर एक इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको बताना है कि जो भी डोजेस फॉर्म, स्ट्रेंथ क्या है, route of administration, release, pharmacological activities, हर एक चीज़। ऐसे यहाँ पे critical quality attribute and process parameters है, जिसके अंदर वही जो क्रिटिकल आपको मैंने बताया था कि ऐसे पैरामीटर्स जो अफेक्ट करें आपके प्रोडक्ट की क्वालिटी को। रिस्क असेसमेंट मतलब कि जो रिस्क है वो उसको दिख, अ, कम करें, मतलब रिस्क को असेस कर पाए। प्रोसेस पैरामीटर, अब process parameter has an impact on critical quality attribute and should be monitored to ensure the जो प्रोसेस और प्रोड्यूस द डिजायर्ड क्वालिटी। मतलब कि जो भी ऐसे क्रिटिकल पॉइंट्स आ रहे हैं जिससे आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, उसको एक अच्छे वे में करो, उसको रिजॉल्व करो ताकि वो प्रॉब्लम ना क्रिएट करें, जिसकी वजह से आपका जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है वो बेटर है। डिज़ाइन स्पेस के बारे में बता सकते हो, कंट्रोल स्ट्रेटेजी, और यहाँ पे सब कुछ गाइस इजीली लिखा हुआ है, एक एक वर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। सिग्निफिकेंस क्यूबीडी इंश्योर करता है प्रोडक्ट की quality with effective control strategy. Main आपको क्वालिटी पे फोकस रखने के लिए ये क्यूबीडी है। नेक्स्ट वन इज सीडेस्को का फंक्शन के बारे में पूछा है। तो सबसे पहले हम सीडेस्को पे आते हैं। सीडीएससीओ जो कि इंडिया के अंदर रेगुलेटरी बॉडी है, यह रेगुलेट करता है फार्मास्यूटिकल मेडिकल डिवाइसेस का, जो भी हमारे ड्रग, कॉस्मेटिक, इक्विपमेंट सब कुछ। इसका हेड ऑफिस जो है वो न्यू दिल्ली के अंदर मिलेगा आपको सीडेस्को का। और इसका जो फंक्शन ये काम करता है ये under the D G H S, director general of health service के अंदर। मिस, इसका विज़न ये होता है कि ये प्रोटेक्ट करे और प्रमोट करे जो पब्लिक हेल्थ है इंडिया के अंदर। मिशन ये है कि सेफ्टी और इंश्योर कर पाए जो पब्लिक का हेल्थ है बाय एश्योरिंग जो ड्रग है उसका सेफ्टी, एफिकेसी और क्वालिटी ऑफ ड्रग, कॉस्मेटिक और मेडिकल डिवाइसेस। इनका अगर क्वालिटी और सेफ्टी एफिकेसी बेटर हुआ तो क्या होगा, पब्लिक हेल्थ भी और अच्छा रहेंगे। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सीडेस्को, तो आप यहाँ पे थोड़ा बहुत इसके बारे में बता के फिर फंक्शन पे आते हैं। तो हेडक्वार्टर कहाँ पे है, हेडक्वार्टर के अंदर D T B, D C C का जो मीटिंग्स होता है, जोनल ऑफिस छः हैं जो इसके अंदर जी एम पी ऑडिट्स को कंडक्ट करवाया जाता है और कोऑर्डिनेट होता है स्टेट से। सब जोनल में भी वही काम होता है जो जोनल ऑफिस में होता है। पोर्ट या एयरपोर्ट ऑफिस के अंदर रेगुलेट होता है इंपोर्ट या एक्सपोर्ट ड्रग्स का। लेबोरेटरी के अंदर क्वालिटी कंट्रोल किया जाता है फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट का। कहाँ कहाँ पे है वो आप देख सकते हो, लोकेशन स्टेट बता रखा है। अब आते हैं फंक्शन। सीडेस्को का फंक्शन मैंने टू मार्क्स में ऑलरेडी बता चुका हूँ, बट अगेन आपको यहाँ पर भी लिखना है तो आप बता सकते हैं। अप्रूवल ऑफ न्यू ड्रग, जो भी आप न्यू ड्रग मार्केट में ला रहे हो उसके अप्रूवल के लिए यही अप्रूव करवाएंगे।
Substance which come under the definition of new drug, ऐसे सब्सटेंस जो न्यू ड्रग के डेफिनेशन के अंदर आए, कुछ भी न्यू कॉस्मेटिक्स हो गया, ये सब कुछ ये जो है वो ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के द्वारा जो सीडेस्को है वो अप्रूवल देता है। अप्रूवल ऑफ क्लिनिकल ट्रायल, अगर आपका प्री क्लिनिकल का रिजल्ट अच्छा आया तो उसके बेसिस पे जो है ये क्लिनिकल ट्रायल के लिए जो है वो मान जाएंगे और अप्रूवल दे देंगे। Applicant has to submit an application, जो कि I N D, I N D वाला सबमिट करेंगे और एन डी ए वाला बाद में करेंगे। जब क्लिनिकल रिजल्ट मिल गया तो दोनों को मिक्स करके और न्यू ड्रग अप्रूवल के लिए कर दो। Licence and registration for export import of drug के लिए, बैन करने के लिए जो भी ड्रग है, कॉस्मेटिक है, तो वो यही रिस्पॉन्सिबल होते हैं, इन्हीं का फंक्शन है। Testing of drug by central labs और guidance on technical matter. So guys, यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा फाइनली हमने पूरा question paper जो है वो सॉल्व कर चुके हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। मिलते हैं next video instrumental method of analysis का question paper solution video में। तो जब तक के लिए आप इतना प्रिपेयर कर लो और डिस्क्रिप्शन एक बार जरूर जाइएगा और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए।